नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आप सभी को पता होगा केंद्र सरकार ने एक नया पोर्टल लॉन्च किया है जिसमें क्या बनता है, ई श्रमिक कार्ड। ई श्रमिक कार्ड बनता है। तो ये कार्ड कैसे बनेगा, आपको कहाँ से जो है रजिस्टर करना है और इससे क्या-क्या फ़ायदे मिलेंगे, यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जो साथी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये आपको रजिस्ट्रेशन कैसे कर, कर सकते हैं और ये ई श्रमिक कार्ड है, आप अपने फ़ोन से भी बनवा सकते हैं, ये फॉर्म फ़ोन से भी भर सकते हैं। <clears throat> तो फ़ोन से आप कैसे भरोगे, आपको क्या करना है, गूगल पे सर्च करना है ई श्रमिक। क्या करना है, ई श्रमिक सर्च करोगे तो जो सबसे पहले नंबर पे जो साइट खुलेगी उस पर क्लिक करोगे, उसके बाद रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा, आप उस पर क्लिक करोगे। उसके बाद मैं ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, जो भी चीज़ उसमें मांगी जाएगी वो आपको भरनी है, जैसे नाम, डिटेल, एड्रेस और अकाउंट नंबर वगैरह जो भी चीज़ें हैं तो वो आप आसानी से भर सकते हैं। तो अब हम जान लेते हैं कि इसके जो फ़ायदे हैं वो क्या-क्या है और कौन-कौन इस फॉर्म को भर सकता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कौन-कौन इस फॉर्म को भर सकता है। तो जो कार्ड बनवाने के लिए क्या है, उम्र है आपकी 16 से उनसठ साल तक होनी चाहिए, कम से कम 16 साल, अधिक से अधिक उनसठ साल तक। और दूसरी इसमें कंडीशन क्या है कि जो फॉर्म में जो है ई श्रमिक कार्ड बनवाने वाला आय करदाता नहीं होना चाहिए, ना ही उसका कोई पीएफ कटता होना चाहिए, ना कोई ईएसआईसी कटनी चाहिए। कहने का मतलब यह है कि आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में भी काम करते नहीं होने चाहिए, गवर्नमेंट जॉब भी नहीं करते होने चाहिए, या फिर आपके पास कोई बिजनेस है और आप जो है टैक्स भर रहे हैं तो भी आपका ये कार्ड नहीं बन सकता। अब जिनका कार्ड बन सकता है उनके लिए बेनिफिट देख लेते हैं क्या-क्या हो सकते हैं। <clears throat> सबसे पहले नंबर क्या है, यदि आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको छात्रवृत्ति मिलेगी। इसके अलावा क्या है, आपको राशन भी इसी से ही मिलेगा जैसे राशन कार्ड से मिलता था। तीसरे नंबर पे क्या है, केंद्र सरकार से आर्थिक सहायता मिलेगी। जैसे क्या है, अभी मान लो कोरोना में लॉकडाउन वगैरह हुआ था तो किसी के अकाउंट में हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये या इस टाइप से कुछ अकाउंट में आए थे। यदि इस टाइप की कोई फैसिलिटी होती है तो वो भी आपको मिलेगी। इसके अलावा आपको जो बिना ब्याज के लोन मिलेगा, देखो बहुत सारे साथी है वो लोन लेते हैं, उनको बहुत सारा ब्याज भरना पड़ता है, तो वो भी बिना ब्याज के मिलेगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्या है, पीएम आवास में मकान मिल सकता है, जैसे फ्री सौ सौ गज के प्लाट मिलते थे, ये सब चीज़ें होती थी, ये भी योजना का लाभ इसी से ही मिलेगा। सुरक्षा बीमा की योजना का लाभ भी मिलेगा। देश की सभी सरकारी योजनाओं का लाभ है वो इस ई श्रमिक कार्ड से ही मिलेगा। नेक्स्ट क्या है, श्रमिक दो लाख रुपए के दुर्घटना बीमा का भी हकदार होगा, यानी कि दो लाख का दुर्घटना बीमा भी इससे जो है <clears throat> बन जाएगा। एक क्या है, अन्य सभी सेवाएँ, यानी कि जो भी गवर्नमेंट सेवाएँ होती है तो वो सारी चीज़ें इससे मिलने के जो है पूरे पूरे चांसेस है। तो ये इतनी सारी जो सेवाएँ हैं इससे सर्विस मिलने वाली है, फ़ायदे मिलने वाले हैं। तो यदि आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आज ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। प्रोसेस मैंने बता दिया है, आप वीडियो को दोबारा देख के प्रोसेस <clears throat> से फॉर्म को भर सकते हैं। दोस्तों आपने वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।